हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल vsonlinetips में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। durg University यानी हेमचंद यादव विश्वविद्यालय दुर्ग में यहाँ पर फर्स्ट ईयर वाले सभी कैंडिडेट के लिए ऑनलाइन एडमिशन फॉर्म है वह ओपन हो गया है। सो आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं कि durg University में एडमिशन लेने के लिए आपको जो है ऑनलाइन फॉर्म कैसे भरना है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, क्या प्रोसेस है, पूरा डिटेल इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। अगर दोस्तों आपने हमारे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल में ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको मिलती रहेगी। यहाँ पर नोटिफिकेशन में आप देख सकते हैं हेमचंद यादव विश्वविद्यालय दुर्ग में जितने भी फर्स्ट ईयर में जो रेगुलर कैंडिडेट, नियमित कैंडिडेट जो एडमिशन लेना चाहते हैं, उन सभी कैंडिडेट के लिए एडमिशन का जो प्रोसेस है वह स्टार्ट हो गया है। ऑनलाइन फॉर्म भरने का जो स्टार्टिंग डेट है 1 जून रखा गया है, जिसमें आप 1 जून से 15 जून के बीच ऑनलाइन फॉर्म भर पाएंगे। उसके बाद आपकी जो मेरिट लिस्ट है वहाँ पर 16 जून को जारी कर दिया जाएगा, जिसमें 16 जून से 20 जून में आपको जिस जो है जगह आपको सीट मिलेगी, जहाँ आपका जो है सिलेक्शन होगा, उस कॉलेज में जाकर एडमिशन ले लेना है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर नीचे ऑनलाइन प्रोसेस के बारे में पूरा डिटेल इन्फॉर्मेशन दिया गया है। तो चलिए जान लेते हैं कि हमें ऑनलाइन फॉर्म कैसे भरना होगा। सो फ्रेंड्स, हमें ऑनलाइन फॉर्म भरने के लिए यहाँ पर जो है अपने मोबाइल के ब्राउजर को ओपन करना है। सर्च टैब पर आकर आपको durg University या हेमचंद यादव विश्वविद्यालय लिख के सर्च कर देंगे। यहाँ पर durg University की ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही आप वहाँ पर क्लिक करेंगे, durg University की यानी हेमचंद यादव विश्वविद्यालय की ऑफिशियल वेबसाइट है ओपन हो जाता है। इस पेज में जैसे नीचे आएंगे यहाँ पर देख सकते हैं ऑनलाइन एडमिशन फॉर्म 2023-24 लिखा हुआ आ रहा है। सो आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे फ्रेंड्स आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, हमारे सामने एक नया पेज ओपन हो जाता है। यहाँ दोस्तों जो है एडमिशन के प्रोसेस के बारे में पूरा जानकारी दिया गया है। इसमें बताया गया है कि अगर आपका जो ट्वेल्थ का रिजल्ट नहीं आया है तो अभी ऑनलाइन फॉर्म नहीं भरना है, क्योंकि ट्वेल्थ के रिजल्ट के आने के बाद ही आपको ऑनलाइन फॉर्म यहाँ पर भरना पड़ेगा। अगर दोस्तों आपको जो रिजल्ट आ गया तो आप आसानी से ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। ऑनलाइन फॉर्म भरने के लिए जैसे ही आप इस पेज में नीचे आएंगे, यहाँ पर देख सकते हैं न्यू रजिस्ट्रेशन लिखा हुआ आ रहा है। सो आपको रजिस्ट्रेशन कराना होगा, तो यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, हमारे सामने रजिस्ट्रेशन का पेज है वह ओपन हो जाता है। सबसे पहले यहाँ पर नेम ऑफ एप्लीकेंट लिखा हुआ आ रहा है, तो यहाँ टेंथ के मार्कशीट में जो भी आपका नाम है उस नाम को अपने जो है यहाँ पर लिख देना होगा। फर्स्ट नेम, मिडिल नेम और लास्ट नेम आपको लिख देना है। अगर दोस्तों केवल फर्स्ट नेम है या लास्ट नेम है तो आप अपने जो है टेंथ के मार्कशीट के अकॉर्डिंग यहाँ पर अपना नाम भरेंगे। इसके बाद डेट ऑफ बर्थ लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने कैलेंडर ओपन हो जाता है। यहाँ से सबसे पहले ईयर सेलेक्ट करेंगे, मंथ सेलेक्ट करेंगे और डे को सिलेक्ट कर देंगे। इस प्रकार से आपका डेट ऑफ बर्थ है वह यहाँ पर सिलेक्ट होकर आ जाता है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जो है जेंडर पर क्लिक करेंगे, मेल फीमेल जो भी आपका जेंडर है उसको आपको सिलेक्ट करना होगा। नीचे फादर्स नेम और मदर्स नेम लिखा हुआ आ रहा है, तो टेंथ के जो सर्टिफिकेट के अनुसार आपको अपना फादर्स नेम और मदर्स नेम यहाँ पर लिख देना होगा।
इसके बाद नीचे ईमेल आईडी मांगी जा रही है, तो यहाँ से आप अपना ईमेल आईडी दे देंगे। दोस्तों यहाँ पर आपको अपना पर्सनल खुद का ईमेल आईडी देना है, क्योंकि जब भी आप जो है इस यूनिवर्सिटी में लॉगिन करते हैं तो आपको ईमेल आईडी और पासवर्ड की ज़रूरत पड़ती है, इसीलिए आप अपना जो है email ID, permanent email ID यहाँ पर दे सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आपको पासवर्ड बनाने के लिए कहा जा रहा है, तो पासवर्ड बनाने के लिए यहाँ पर देख सकते हैं एग्जाम्पल के रूप में आप इस प्रकार से अपने हिसाब से जो भी आपको याद है वैसी पासवर्ड बना लेंगे। पासवर्ड में कम से कम एक कैरेक्टर और जो है एक जो न्यूमेरिक वर्ड का यूज़ होना कंपलसरी है। इसके बाद उस पासवर्ड को नीचे दोबारा कंफर्म कर देना होगा। यहाँ पर मोबाइल नंबर मांगा जा रहा है तो आपके मोबाइल नंबर यहाँ पर आपको दे देना होगा, क्योंकि दोस्तों मोबाइल नंबर आपको खुद का देना है। अगर आप जो पासवर्ड भूल जाएंगे या जो ईमेल आईडी को आपको फॉरगेट करना होगा तो वहाँ पर मोबाइल नंबर की ज़रूरत पड़ती है, इसलिए आप अपने यहाँ पर खुद का मोबाइल नंबर दे सकते हैं। इसके बाद नीचे जो कैप्चर कोड दिख रही होगी उस कैप्चर कोड को फिल करना होगा और साइन अप के बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप साइन अप के बटन पर क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, हमारे सामने जो भी हम डिटेल दिए हैं यहाँ पर उस जैसे आप साइन अप के बटन पर क्लिक करेंगे हमारे सामने रजिस्ट्रेशन का डिटेल आ जाता है। यहाँ से आपको अच्छे से चेक कर लेना होगा। सारा डिटेल सही होने के बाद यहाँ पर नीचे कंफर्म लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ से आप जो है कंफर्म कर सकते हैं। जैसे फ्रेंड्स आप कंफर्म के बटन पर क्लिक करेंगे हमारे सामने एक नया पेज ओपन हो जाता है। इसके बाद नीचे एक्टिवेट your account लिखा हुआ आ रहा है, सो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना होगा। जैसे फ्रेंड्स यहाँ पर क्लिक करेंगे आप जो भी मोबाइल नंबर दिए हैं या ईमेल आईडी दिए हैं, जैसे फ्रेंड्स वहाँ पर क्लिक करेंगे हमारे सामने यहाँ पर यूजर नेम और जो ओटीपी डालने का ऑप्शन आ गया है। यूजर नेम में जो आपने जो ईमेल आईडी दिया था उस ईमेल आईडी को यहाँ पर डाल देंगे। दोस्तों यूजर नेम के रूप में आपको हमेशा ईमेल आईडी का यूज़ ही करना है। इसके इसके बाद दोस्तों नीचे ओटीपी लिखा हुआ आ रहा है, तो जो आपकी ईमेल आईडी में ओटीपी गया होगा उस ओटीपी को आपको यहाँ पर डाल देना होगा और सबमिट के बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही फ्रेंड्स आप सबमिट के बटन पर क्लिक करेंगे हमारे सामने इस प्रकार से लॉगिन करने के लिए कहा जा रहा है, तो यहाँ पर क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे हमारे सामने वही पेज ओपन हो जाता है। सो फ्रेंड्स हमने यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर लिया है। अब हमें साइन इन करना होगा। साइन इन करने के लिए यहाँ पर जो साइन इन लिखा हुआ आ रहा है यहाँ पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप साइन इन के बटन पर क्लिक करेंगे यहाँ पर लॉगिन आईडी और पासवर्ड मांगा जा रहा है, तो लॉगिन आईडी के रूप में आप अपने ईमेल आईडी को डाल देंगे और पासवर्ड के रूप में जो आपने जो है रजिस्ट्रेशन करते समय जो पासवर्ड बनाया था उस पासवर्ड को यहाँ पर डाल देना है और सबमिट के बटन पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही फ्रेंड्स आप सबमिट के बटन पर क्लिक करते हैं आपका डैशबोर्ड है यानी प्रोफाइल है इस प्रकार से ओपन हो जाता है। सो यहाँ पर अपना एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करना है तो माई एप्लीकेशन लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना होगा। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपका एप्लीकेशन है कुछ इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले यहाँ पर आपको कोर्स सेलेक्ट करने के लिए बोला जा रहा है, तो सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हैं आप जिस मीडियम में आप जो है ग्रेजुएशन करना चाहते हैं उस मीडियम को सिलेक्ट कर देंगे। हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में करना चाहते हैं तो बोथ हिंदी एंड इंग्लिश लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद नीचे डिस्ट्रिक्ट पूछा जा रहा है, आप किस डिस्ट्रिक्ट से जो बिलोंग करते हैं अपने डिस्ट्रिक्ट को यहाँ पर आपको जो है डाल देना होगा, या किस डिस्ट्रिक्ट में पढ़ाई करना चाहते हैं उसको यहाँ पर डाल देंगे।
उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर पूछा जा रहा है इंस्टीट्यूट। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप जो भी डिस्ट्रिक्ट डाले हैं उस डिस्ट्रिक्ट में कितने सारे कॉलेजेस हैं, सभी कॉलेज का नाम आ जाता है। सो आपको जिस कॉलेज से जो है ग्रेजुएशन करना होगा या कोर्स करना होगा उस कॉलेज को आपको सिलेक्ट कर लेना होगा। जैसे आप सिलेक्ट कोर्स पर क्लिक करेंगे उस कॉलेज में कितने सारे कोर्स अवेलेबल हैं उन सभी का नाम आ जाता है। बैचलर ऑफ कॉमर्स या बैचलर ऑफ साइंस यानी बीएससी, बीए या बीकॉम, जिस कोर्स में आप एडमिशन लेना चाहते हैं, जो आपने ट्वेल्थ किया हुआ है उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर आपको कोर्स सिलेक्ट करना होता है। कोर्स सिलेक्ट कर लेने के बाद नीचे प्रोसीड का बटन है, यहाँ पर क्लिक कर देंगे। दोस्तों यहाँ पर बताया जा रहा है कि अगर आपका ट्वेल्थ का रिजल्ट नहीं आया है तो अभी आपको फॉर्म नहीं भरना है। ट्वेल्थ के रिजल्ट के आने के बाद ही आपको फॉर्म भरना होगा। इसके बाद I agree पर आपको जो है चेक मार्क करना होगा और यहाँ पर देख सकते हैं एड द कोर्स लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स हमारे सामने इस प्रकार से हमारे एप्लीकेशन का पूरा डिटेल आ जाता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं सारा जो स्टेप है वह इनकम्प्लीट है। इन सभी स्टेप्स को हमें कंप्लीट करना पड़ेगा। इसके लिए पहले नंबर पर एप्लीकेशन डिटेल्स पर आपको क्लिक करना होगा। कुछ डेटा पहले से यहाँ पर ऑटोमेटिक फिल हुआ आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पर कैटेगरी लिखी हुई आ रही है, यहाँ पर क्लिक करेंगे। General, S C, S T, O B C, non creamy layer, creamy layer, जो भी आपकी कैटेगरी होगी उसको यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर देना होगा। इसके बाद नीचे फिजिकल चैलेंज लिखा हुआ आ रहा है। अगर दोस्तों आप फिजिकल हैंडीकेप्ट के अंतर्गत आते होंगे तो यस करेंगे, अदरवाइज यहाँ पर आपको नो कर देना होगा। इसके बाद दोस्तों नीचे आपको नेशनैलिटी सिलेक्ट करना होगा, यहाँ पर क्लिक करके आप इंडियन सिलेक्ट कर देंगे। फ्रीडम फाइटर होंगे तो यहाँ पर आपको यस पर क्लिक करना है, अदरवाइज नो पर क्लिक करेंगे। रिलीजन यानी धर्म पूछा जा रहा है तो यहाँ पर क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं हिंदू, मुस्लिम, सिख, जैन, पारसी, जो भी आपकी जो रिलीजन यानी धर्म होगी उसको आपको सिलेक्ट करना होगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर एलिजिबिलिटी सर्टिफिकेट मांगी जा रही है, अगर आपके पास होगा तो यस करेंगे, अदरवाइज आपको नो पर क्लिक कर देना होगा। माइग्रेशन सर्टिफिकेट मांगी जा रही है तो ट्वेल्थ में आपको माइग्रेशन सर्टिफिकेट मिला होगा तो यस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर मीडियम पर देख सकते हैं हिंदी मीडियम से हैं या इंग्लिश मीडियम से हैं, उसको आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। इसके बाद जैसे ही इस पेज में नीचे आते हैं यहाँ पर आपको अपना परमानेंट एड्रेस फिल करना होगा। सबसे पहले बिल्डिंग हाउस नंबर आपको डालना है, लैंडमार्क यानी आसपास के एरिया का नाम डाल सकते हैं। इसके बाद टाउन, सिटी या विलेज आपके जो है गांव या शहर का नाम डालेंगे, पोस्ट ऑफिस डालेंगे, स्टेट सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर आप अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपको पिन कोड सेलेक्ट कर लेना होगा। इस प्रकार से आपका अपना परमानेंट एड्रेस यहाँ पर फिल कर लेना है। परमानेंट एड्रेस फिल करने के बाद यहाँ पर करस्पॉन्डेंस एड्रेस यानी पत्र व्यवहार का पता पूछा जा रहा है। अगर आपका परमानेंट एड्रेस और जो है पत्र व्यवहार का पता दोनों सेम है तो यहाँ पर जो है सेम एस लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर टिक करेंगे, ऑटोमेटिक सारा जो इन्फॉर्मेशन यहाँ पर फिल होके आ जाता है, आपको दोबारा भरना नहीं पड़ेगा। अगर आपका पत्र व्यवहार का पता अलग है तो यहाँ से आप अपने पत्र व्यवहार के पता को पूरा डिटेल डाल सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स इस पेज में जैसे ही नीचे आएंगे यहाँ पर सेव एंड प्रोसीड का बटन है, यहाँ आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे हमारा फर्स्ट स्टेप है वह कंप्लीट हो गया है।
सेकेंड स्टेप में हमें अपना फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करना होगा। फ़ोटो अपलोड करने के लिए यहाँ पर देख सकते हैं साइज़ दिया गया है, इसी साइज़ में आप अपने फ़ोटो को रिड्यूस कर सकते हैं। फ़ोटो अपलोड करने के लिए चूज फाइल पर क्लिक करेंगे। आप अपने मोबाइल के फाइल से फ़ोटो सिलेक्ट करेंगे और, और अपलोड फोटो पर क्लिक कर देंगे। आपका फोटोग्राफ से कुछ इस प्रकार से अपलोड हो गया है। दोस्तों मैं केवल यहाँ पर सैंपल के रूप में यह फोटो अपलोड किया हूँ। उसी प्रकार से आप अपने फ़ोटो को अपलोड कर सकते हैं। उसी प्रकार से यहाँ पर सिग्नेचर भी अपलोड कर देंगे। अगर आपका फ़ोटो सिग्नेचर अपलोड नहीं होता है तो आप अपने जो फ़ोटो या सिग्नेचर के साइज़ को चेक कर सकते हैं। फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड हो जाने के बाद फ्रेंड्स नीचे सेव एंड प्रोसीड का बटन है, यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे थर्ड स्टेप में हमें जो है टेंथ ट्वेल्थ का पूरा डिटेल डालने के लिए यहाँ पर कहा जा रहा है। सबसे पहले टेंथ स्टैंडर्ड लिखा हुआ आ रहा है, board university and roll number लिखा हुआ आ रहा है, तो यहाँ पर सिलेक्ट के बटन पर क्लिक करेंगे। आप टेंथ जिस बोर्ड से किए होंगे, CG board, CBSE board, other board, उसको आपको सिलेक्ट कर लेना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जो रोल नंबर मांगा जा रहा है तो आप अपने टेंथ के जो मार्कशीट में रोल नंबर है उसको यहाँ पर आपको जो है रोल नंबर डाल लेने के बाद फ्रेंड्स नीचे पूछा जा रहा है किस ईयर में आप जो है टेंथ पास आउट हैं, तो उस ईयर को आपको सिलेक्ट करना है। स्कूल या कॉलेज का नाम लिखा हुआ आ रहा है तो टेंथ में आप अपने स्कूल का नाम यहाँ पर लिख देंगे। उसके बाद डिवीजन या ग्रेड लिखा हुआ आ रहा है तो किस डिवीजन में जो है पास हुए हैं, फर्स्ट या सेकेंड डिवीजन, उसको यहाँ पर आपको जो है देना होगा। ऑब्टेन मार्क्स में आपको कितना नंबर मिला हुआ है उसको लिख देंगे। टोटल मार्क्स में कितना नंबर टोटल जो टेंथ का सर्टिफिकेट रहता है उसको आपको यहाँ पर दे देना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स परसेंटेज ऑटोमेटिक यहाँ पर आ जाता है। इसी तरीके से आप जो है कक्षा ट्वेल्थ यानी कक्षा बारहवीं का पूरा डिटेल दे सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आपको सेव एंड कंटिन्यू का बटन है, यहाँ पर क्लिक कर देना होगा। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे हमारे सामने इस प्रकार से डॉक्यूमेंट अपलोड करने का पेज है वह आ जाता है। सबसे पहले टेंथ ट्वेल्थ आप अपने कास्ट सर्टिफिकेट, माइग्रेशन सर्टिफिकेट के डॉक्यूमेंट को यहाँ पर अपलोड करना होगा। अपलोड करने की साइज़ के बारे में देख सकते हैं तो यहाँ पर जो है आपकी डॉक्यूमेंट की साइज़ है वह दो सौ के बीच से कम होनी चाहिए। अपलोड करने के लिए यहाँ पर देख सकते हैं माइग्रेशन एक्स्ट्रा और आपके पास सर्टिफिकेट होगा उसको, उसको भी आप अपलोड कर सकते हैं। अपलोड करने के लिए चूज़ फाइल पर क्लिक करेंगे। आप अपने गैलरी से पहले टेंथ के सर्टिफिकेट को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर टाइप पर देख सकते हैं ओरिजिनल होगा तो ओरिजिनल लिख देंगे। अगर ओरिजिनल नहीं आया होगा तो आप उस कंडीशन में प्रोविजनल यानी इंटरनेट कॉपी आपके पास होगी तो उसको भी आप जो है प्रोविजनल डाल के अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद आप मार्कशीट में जो सर्टिफिकेट नंबर है या रोल नंबर है उसको डालेंगे और अपलोड के बटन पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप अपलोड के बटन पर क्लिक करेंगे देख सकते हैं हमारा डॉक्यूमेंट है वो अपलोड हो गया है। क्लिक here पर जाकर हम अपने डॉक्यूमेंट को देख भी सकते हैं। इसी प्रकार से क्लास ट्वेल्थ, कास्ट और माइग्रेशन सर्टिफिकेट को आपको बारी बारी अपलोड कर लेना होगा। सारा डॉक्यूमेंट अपलोड हो जाने के बाद सेव एंड प्रोसीड पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप सेव एंड प्रोसीड के बटन पर क्लिक करेंगे हमारे सामने इस प्रकार से हमारा सब्जेक्ट ग्रुप सिलेक्ट करने का ऑप्शन है वह आ जाता है।
अगर आप साइंस सेलेक्ट किए होंगे तो उस कॉलेज में कौन कौन से जो है सब्जेक्ट ग्रुप है, उस ग्रुप के अनुसार यहाँ पर सब्जेक्ट का नाम आ जाता है। अगर आप जो है केमिस्ट्री, बॉटनी, जूलॉजी से जो है बीएससी करना चाहते हैं तो इसको सिलेक्ट करेंगे। अगर आप ट्वेल्थ में बायोलॉजी लिया है तभी आप इसको सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप ट्वेल्थ में मैथ्स सब्जेक्ट से जो है ट्वेल्थ किए हैं उस कंडीशन में आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स आपको सिलेक्ट करना होगा। सब्जेक्ट सिलेक्ट करने के बाद सेव एंड कंटिन्यू का बटन है, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जो है एक्स्ट्रा वेटेज लिखा हुआ आ रहा है। अगर आप जो N S S, N C C जैसे कोर्स में पहले ही सम्मिलित हुए हैं, अगर आपके पास कोई सर्टिफिकेट होगा उसको यहाँ पर आपको जो है पूरा डिटेल देना होगा। अगर आपके पास इन सभी जो ऑप्शन में से कोई भी सर्टिफिकेट नहीं है तो नीचे आना है और सेव एंड कंटिन्यू, जैसे ही सेव एंड कंटिन्यू के बटन पर क्लिक करेंगे आपका एप्लीकेशन फॉर्म है कुछ इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा। आपको पूरा डिटेल अच्छे से चेक कर लेना होगा कि कहीं कोई गलती तो नहीं है। अगर कोई गलती होगी तो यहाँ पर आप कैंसिल कर सकते हैं। अगर फ्रेंड्स आपका सारा डिटेल सही है तो आई कंफर्म द एबव पर आपको जो है चेक मार्क करना होगा और कंफर्म एंड सबमिट पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप कंफर्म एंड सबमिट पर क्लिक करेंगे आपका एप्लीकेशन फॉर्म है सक्सेसफुल यहाँ पर जो है सबमिट हो जाता है। इसके बाद फ्रेंड्स इस एप्लीकेशन को आपको प्रिंट के बटन पर क्लिक करके आपको जो है प्रिंट करा लेना होगा। आपके मोबाइल में अगर प्रिंट नहीं होता है तो आप किसी कंप्यूटर शॉप में जाकर लॉगिन करवा के आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म को डैशबोर्ड में जाकर प्रिंट कर सकते हैं। सो दोस्तों आप इस प्रकार से हेमचंद यादव विश्वविद्यालय दुर्ग यानी कि durg University में ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर पाएंगे।